सो दोस्तों आज की कहानी स्टार्ट होती है येजदी नहीं जावा से सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करें विडियो के नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे जावा जैसे का आप टैटल से देख परें जावा के बाइक्स लाउंच हुए लेकिन याभी आपको तुरंत की तुरंत नहीं मिलेगी इसकी डिलिवरी स्टार्ट होगी वो डिसमबर के बाद ही स्टा लेकिन इन तीन वाइक में से पहले की दो बाइक सबसे पहले लाउंच होगी और इतीन भाइक हो के नाम मैं आपको बता रित इतक सबसे पहले है जावा ऑं दूसरा है जावड़ी स्टी टू के नाम से एगा एंड जो थीजरी बाइक की बाद करूब डैडिस जावा पेर necess अगर आपको जावा को अगर पर्चेस करना तो इसका प्राइज आपको देना पड़ेगा एक शुरूम प्राइज है अगर सीटी की बात को तो डिफ्रेंट डिफ्रेंट सेटी में और मोस्तें से टॉन्टी थाउजन रूपिस बढ़के ही मिलेगा दूसरी है जावा 42 यह थोड़ा रेट्रो लुक में आता डेट इस रीजन इसका प्राइस हलका काम है लेकिन यह भी सिटी तक आते आते इसका प्राइस और बढ़ जाएंगा और जो थार्ड जो बाइक की बात करो डेट इस जावा पे रैक इसका जो प्राइस रेगा थोड़ 2.20 लैक्स तक 20 नहीं जादा ही 2.20 लैक्स तक आपको यह मिल जाएगा लेकिन यह लास्ट में लाउंच होगी उससे पहले यह दो लाउंच होगी जावा एंड जावा 42 सबसे पहले है बात कुरू इस गाड़ी को कौन से लोग लेंगे सबसे बड़ा प्रश्न तो यही आए 60 में है तब के बाद अब जाके लाउंच हुई है गाड़ी और यह वो लोग लेंगे जिन लोग के पार सौफ करना रहे रिगार्डिंग इस जावा कंपनी और जावा से लेटेट बाई वो लोग ज्यादा पर्चेस करेंगे या कुछ लोग जिन लोग को रेट्रो लोग व जावा में है जो लोग है वो सिंपल है और अच्छा लुओ आते है बहुत क्लासिक लूग आता है और जावा 42 है वो फोड़ा लेट्रो लुख में आता है दोन्म ही घाली की बात करो ऑदस में दिस्रींटेट भाइडलाइट मिल जाता जो कि पाफी अच्छा है यानि थोड बात करो तो इसका लूग काफी अरवन है और इसका जो इंजन डिजाइन है उसमें भी काफी अलग है इसमें आपको मैट फिनिश का आपको मिल जाए तोटल मैट फिनिश नहीं कुछ कुछ पार्ट आपको मैट फिनिश याने ब्लैक मैट फिनिश में मिल जाएगा वही दोनो गाडियों में silencer as a crow में और dual silencer है दोनों गाडियों में वहीं में बात कुर आव इंजन specifications की ये तो इंजन के design की बात होगे अव इंजन specifications की बात करो दोनों गाडियों में similar same engine है liquid cool engine है और काफी अच्छा engine है में वही बात कुर engine specification की 293 CC का single cylinder liquid cool BS6 compliant वाला ये इंजन है जो की power output निकालता है 27 bhp का power output जो टॉर्क है वो भी काफी impressive 28 newton meters का टॉर्क आपको इसमें मिल जाता है और और इसमें है six-speed transmission अब बात कुरू जावा प्रेक की तो ये तो बात में लाँच हो लिए है लेकिन उसमें भी बता दे तो आपको गाड़ी में क्या कि स्पेसिफिकेशन आ जाते यह जाते यह जैसे जावा में वही टेक्नोलोजी डेली बस इसका इंजन थोड़ा बड़ा है इसका जो पावर है वह 13 bhp का पावर बिलता है अधर्टी वा एनम का टॉर्क अपको इस गाड़ी में मिल जाता है और न्यू ग्रेडल आपको इसमें चैसी में जाता है वही में बात कुरूँ इसके शेटप की तो इसमें फ्रेंट में आपको में जाएगा टेलिसकोपिक फोग और पीछे मिल जाएगा डूएल शॉक होता है याने रेट्रो लुक में होता है और जो जावा पहले हाती है उसमें इस फीचर बैक मैं आपको इसमें अच्छी चीज मिल यह दैडिए अपको इस एप से करेड़े में मिलेगा वही मैं बात कुरूँ जावा प्रिक तो इसमें दोणों ही साइड उपको भी ब्रिक म लाने में बहुत टाइम है उसका स्पेस्टिफिकेशन अभी तापको देखे क्या मतला तो सबसे पहले बात करें जावा और जावा 42 इसके जो टायर साइज में जो फ्रेंट है दैट इस नाइंटीन बाइंटी का एटीन इंच का फ्रेंट का स्पोक वील है और वहीं पीचे है यह इसका में जावा और जावा 42 तो दोनों का फ्यूल टैंक ए 14 लेटर का फ्यूल टैंक आप दोनों गारी में मिल जाएगा अब मैं बात कुरू इस गाड़ी का एक्च्वल वेट थोड़ा जादा है 170 kg का वेट आपको इसमें मिल जाएगा वहीं ड्राइव वेट की बात क गाड़ी की कलर की तो जावा में सिर्फ 3 कलर मिलेगा लेकिन आपको जावा 42 में 6 डिफरेंट कलर मिल जाएगा ऑप्शन जो आपको अच्छा लगए वो प्लीज ले सकते है और वन मोर तिंग यह लॉंच तो होगी इसका में कॉमपेटिटर तो होगा रॉयल एंट फिक क्लास है लेकिन इस में यॡ़ोए defence क्वी आट तो अच्छा हो थे लेकिन स्रिफ ड्रमब्रेक है आपको इस इनफोरमेशन अच्छा लगए अच्छा लगया एट stir लाइक करना और अच्छा लगए तो प्लीस शेयर के नא ठill then I will see you soon in my next vlog नेक्स ब्लोग, नेक्स ट्रिव्यू, नेक्स न्यूज, कुछ भी हो सकता है, तिल लेन बाय और चाओ, और इस बाइक से और कोई न्यूज चाहिए, तो प्लीज आप नीचे कमेंट करके बताएए, मैं वो भी आपको बता दूँगा